सारथी रच रोको आपको क्या दासा बना के रखे हैं वहाँ दुश्याला आपके लिए चिंतित है और मुझे आपकी खोज के लिए निकलना बड़ा और आपने अपनी ये क्या दासा बना रखी है तब सिंदु नारिस ने कहा ये मैं नहीं ये मेरा कलुसि दूसि अक्म सम्मान का सब है आपको क्या लगता है पार्णवो ने जायतरत के साथ किया वस्ते ही है कमेंट कर जरूर बताए आत्म सम्मान का शव है मित्र दुरियोधन मैं ये मू ना तो अपने मित्रों को और ना ही अपने शत्रों को दिखा सकता युगराय दुरियोधन जायतरत दुरियोधन से कहा कि मेरे सिर पर ये पांच चोटिया जो देख रहे हो ना ये पांच चोटिया नहीं, पांच सर्फ है, जो हर दिन, तिन राथ मेरे सर्फ पर मंडाते रहते हैं और मुझे डस्ते रहते हैं आपकी इस दसा किस नहीं किया और वो भी हस्तिनापूर राज्य की सिमाओं के अंदर तब जैतरन ने कहा कि मेरी ये दसा वो पंच सूल नहीं किया है, पांडव जो आपकी हिदे में भी दसा हुआ है तब दुरधन ने कहा कि पांडव ये नहीं जानते हैं कि दूसला उनकी भी बहन है, उन्होंने इस नाते का भी अपमान किया है पांडवों ने ये अपमान करते हुए सत्व की बावी में हाट डाला है दूरधन कभी शमा नहीं करेगा आपको क्या लगता है पांडवों ने जो किया वो सही किया कॉमेंट कर जरूर बताए जैदरत ने गुर्स से कहा ये जो पांच चोटिया देख रहे हो ना मेरे सिर पर ये पांच चोटिया नहीं ये पांडवों के मृत्य दंड के आदेश पत्र है जिन पर मैं उनके ही रक्त से हस्ताकसर करूँगा मैं तुमें बचन देता हूं युबराज जब तक मैं प्रक्ति शोद ना ले लू तब तक मैं अपने अपमान के घाव को भरने नहीं दूँगा तो शलानात नहीं है सिंदु नरेश इस अपराध के लिए कई कई पार भरना पड़ेगा उसके पती का अपमान करने वालों को आप हस्तिनापर चलिए नहीं उबराज ना तो मैं सिंदु देश जा सकता हूँ ना ही हस्तिनापर अब तो मैं तपश्या करूँगा और महादेव से बरदान प्राप्त करूँगा उन पर विजे पाने के लिए आपको क्या लगता है महादेव उनको बरदान दे देंगे कमेंट कर जरूर बताएं